दोस्तों, color Psychology किसी भी ब्रांड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, चाहे आपका कोई फैशन का ब्रांड हो और आप किसी यूथ को कनेक्ट करना चाहते हैं अपने साथ, चाहे आपका कोई मेडिकल का ऑनलाइन शॉप हो और उसमें आप किसी ऐसे लोग को कनेक्ट करना चाहते हैं जिनको दवाइयाँ चाहिए, चाहे आपका ग्रोसरी का हो, तो चाहे कोई भी आप टाइप का ब्रांड अगर आपका हो, चाहे आपका अगर फिनटेक स्टार्टअप है तो उसमें कौन सा कलर होना चाहिए। तो ये सब ब्रांड जितने बड़े आप देखे होंगे वो सब एक कलर स्ट्रेटजी के साथ काम करती है जो कि हमारे माइंड में एक साइकोलॉजी क्रिएट करती है। तो ब्रांडिंग में ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। बड़े-बड़े ब्रांड्स तो, आ, काफ़ी स्ट्रेटजिस्ट को हायर करते हैं जो कि उनकी color Psychology, उनका लोगो कैसा होगा, उनका डिज़ाइन कैसा होगा, कौन से कलर कहाँ पे यूज़ करेंगे, ये सब डिसाइड करते हैं। बट अगर हमें सीखना है तो हमारे लिए इतने बड़े-बड़े स्ट्रेटजीज हम नहीं हायर कर सकते हैं। तो आपके लिए आपका भाई बैठा है, मैं आपके लिए पूरी कलर स्ट्रेटजी आज इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको किस कलर स्ट्रेटजी के साथ चलना है जिससे आप एक बड़े ब्रांड की तरह अपने फील्ड में समझे जाओ। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये अब एक मैं ब्रांडिंग की सीरीज शुरू कर रहा हूं। इसकी वीडियो हर हफ्ते में एक आया करेगी सिर्फ, और इसमें मैं आपको अब ब्रांडिंग से रिलेटेड भी चीजें बताऊंगा। जैसे कि आज मैं कंप्लीट color Psychology डिस्कस करने वाला हूं। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों आपके एक बड़े ब्रांड बनाने के लिए। इसके बाद हम लोगों के बारे में बात करेंगे और बाकी सारी चीजों के बारे में। तो आप भी अपने आप को एक बड़ा ब्रांड बना सकते हैं, आपको किसी स्ट्रेटेजिस्ट को हायर करने की जरूरत नहीं है। आप यही वीडियो फॉलो करते जाइए और हम भी एक अपना बड़ा ब्रांड बिल्ड कर देंगे इस सीरीज के अंत होते होते। दोस्तों, कलर की साइकोलॉजी समझनी क्यों इंपॉर्टेंट है? आज, आज के डेट में हम जितने भी ब्रांड देखते हैं वो कोई ना कोई कलर का अपने लोगों में, अपने ब्रांड में यूज किया करते हैं। उसके पीछे ह्यूमन बिहेवियर है, मतलब हमारा माइंड जो है वो हर कलर के लिए अलग-अलग तरीके से रिएक्ट करता है। अलग-अलग कलर की वजह से हमारे माइंड में एक परसेप्शन बनता है, हमारे दिमाग में कुछ उससे एक पिक्चर क्रिएट होती है और वही सब ब्रांड बनाने की कोशिश करते हैं। तो अगर हम यहाँ पे ब्रांड को समझने की कोशिश करेंगे, जब भी आप कहीं भी वेबसाइट पे जाते हो, जब ऑर्डर नाउ का बटन होता है तो वो रेड कलर का ही क्यों होता है और हर ब्रांड का लोगो क्यों किस कलर का होता है? ज्यादातर हमने बहुत ब्लू कलर के ब्रांड के मतलब ब्रांड में देखे होंगे कलर लोगो, तो उसका क्या मीनिंग है? तो ये सब हमारी साइकोलॉजी से डिपेंडेंट होता है। दोस्तों, एक जो कलर की साइकोलॉजी होती है ये हमारे अंदर के एक इमोशंस को जगाने की कोशिश करती है। और अगर आपने एक अच्छा कलर की साइकोलॉजी अपने ब्रांड के अकॉर्डिंग चूज कर लिया तो ये हमारे सेल को कई गुना बढ़ा सकता है। और वहीं अगर हमने गलत कलर यूज कर लिया, जैसे कि अगर आपकी मेडिकल की शॉप है और आप ब्लैक कलर यूज करिए तो वो बिल्कुल एकदम ऑब्जर्ट लगता है, बहुत खराब लगेगा, तो वो आपका सेल को कहीं गिराने का काम करता है। तो इमोशन से काफी टच है हमारे ये सारे कलर। दोस्तों, अगर आपने एक सही कलर स्ट्रेटेजी चूज किया तो आपका ब्रांड लोग ज़्यादा पढ़ेंगे, लोग ज़्यादा समझेंगे। अब कुछ ऐसे कलर होते हैं जिसको लोग, अगर आपके आंख के सामने वो आ गया तो उसमें लिखे हर लेटर्स को आप जरूर पढ़ते हैं, और कुछ ऐसे कलर आते हैं कि वो आपको बहुत खराब लगता है तो आप उसे पढ़ ही नहीं पाते हो, तो आप उसे छोड़ के आगे निकल जाते हो। तो एक सही कलर स्ट्रेटजी आपके ब्रांड को फेमस भी कर सकता है और उसको कहीं नीचे भी गिरा सकता है। एक सही कलर स्ट्रेटजी यूज करके लोगों के माइंड का परसेप्शन चेंज कर सकते हो, अपने ब्रांड के लिए आप एक ट्रस्ट बिल्डअप कर सकते हो। आपने बहुत सारे वेबसाइट देखे होंगे जिस जिन्होंने काफी अच्छे कलर की साइकोलॉजी यूज की है, या आपने बहुत सी कंपनियों की पैकेजिंग देखी होगी। अब ये आपने एप्पल का देखा है, ये ब्लैक एंड व्हाइट क्यों यूज करते हैं, इसके पीछे भी एक color Psychology है, मैं अभी आगे वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो एक सही color Psychology आपके ब्रांड में एक ट्रस्ट जगाती है, लोगों को ये लगता है कि ये ब्रांड की कुछ वैल्यू है, आपकी वैल्यू, आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ाने की ये कोशिश करती है। दोस्तों, एक कलर का हमारे जो इमोशंस पे बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है और जो इमोशन एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं कंज्यूमर के माइंड में उनको सेल कन्वर्ट करवाने के लिए, और ब्रांड इसका बहुत ही बारीकी से इसका फायदा उठाने की कोशिश किया करते हैं। दोस्तों, कलर इतना बड़ा चीज है कि आज के डेट में बहुत अलग-अलग जो रिलीजन्स होते हैं वो उन्होंने भी अपने आप को आइडेंटिफाई कर लिया है अलग-अलग कलर से। ये आप अपने डे टू डे लाइफ में बहुत देखा करते होंगे। तो कलर आपके ब्रांड को बहुत आगे भी ले जा सकता है। तो आइए हम इसको शुरू करते हैं, एक-एक कलर के बारे में अब हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, जो सबसे पहला कलर है वो है रेड। रेड जो कलर है ये सारे कलर्स में सबसे डिफरेंट कलर है। रेड कलर एक पैशन का कलर होता है, रेड कलर रोमांटिक कलर होता है। ये हमारे अंदर एक इमोशन और सेंस ऑफ एक्साइटमेंट बढ़ा देता है, हमारे अंदर एक प्रोवोक करता है काफी ज्यादा, मतलब अंदर से काफी इमोशंस हमारे जागने लगते हैं रेड के चक्कर में। तो अगर हम देखेंगे यहाँ पे कि आप जहां मैंने शुरुआत में बताया ऑर्डर नाउ पे क्यों रेड कलर लिखा रहता है, कहीं पे भी हम ऑर्डर करने जाते हैं, आप चाहे जोमैटो, स्विगी या कुछ भी ऑनलाइन पे आप जाइए, वहां पे जब बटन जो होता है वो रेड कलर का इसलिए होता है कि आप इसे क्लिक करिए, और क्योंकि रेड कलर हमारी साइकोलॉजी से रिलेटेड है। आप अगर देखेंगे बहुत सारे जो वीडियोस वगैरह होते हैं उनका जो बैकग्राउंड होता है वो रेड होता है। आप न्यूज़ चैनल्स देख लीजिए इंडिया के जितने हैं वो सब रेड कलर यूज करते हैं, क्योंकि रेड कलर एक एक्साइटमेंट बताने की कोशिश करता है। आप जितने आप यूट्यूब का जो कलर है, यूट्यूब का कलर रेड क्यों है, आप इसमें इसके पीछे ये साइकोलॉजी है कि आप एक्साइटेड हो जाए इनकी वीडियो देखने के लिए, और आपको ये पता नहीं चलता है लेकिन हमारा माइंड ये सारे रोल प्ले कर रहा होता है, क्योंकि हमारे माइंड कलर बहुत अच्छे से रीड करते हैं। तो इस तरह से अगर आप कोका कोला देखेंगे, रेड कलर एक हैप्पीनेस को भी दिखाता है, रेड कलर सेंटिमेंट्स को भी दिखाता है। तो कोका कोला अपने आप को एक सेंटिमेंट से जोड़ने की कोशिश करता है, इस वजह से Coca Cola red colour use करता है। दोस्तों, जो रेड कलर होता है ये काफी दूर से ही विजिबल हो जाता है, मतलब जो हमारा जो लाइट्स होती हैं ट्रैफिक की वो भी रेड कलर होती हैं, क्योंकि काफी दूर से इसका वेवलेंथ काफी ज्यादा होता है, काफी दूर से विजिबल हो जाते हैं, तो इसीलिए हम रेड कलर ज्यादा यूज करते हैं। रेड कलर से जो ब्रांड अगर अपने यूज करते हैं वो चाहते हैं कि हमें लोग बहुत दूर से भी ऑब्जर्व करके समझ जाए। रेड कलर जो होता है ये आपकी पॉजिटिवनेस बताता है, ये आपके में फियरलेसनेस बताता है कि कितने आप निडर हो, ये आपके में स्ट्रेंथ बताता है, ये आपके अंदर की एनर्जी बताता है। तो ब्रांड ये सब चीजें अंदर आपके एक्साइट करने के लिए ये सारी चीजें यूज करती हैं और आप चा-, नहीं चाहते हुए भी आपके माइंड में, आपके बॉडी में ये साइकोलॉजिकल चेंजेस होते हैं जब किसी भी आप कलर से मिलते हो या देखते हो तो। लेकिन दोस्तों इन कलर के कुछ नेगेटिव्स भी हैं, जैसे कि रेड कलर एक डेंजर का भी कलर है, रेड कलर वार्निंग का भी कलर है, और कहीं भी अगर हम देखेंगे कि, आ, कुछ गलत भी है तो वहां पे भी रेड कलर का क्रॉस होता है, तो उससे क्या होता है कि यहाँ पे जाना प्रोहिबिटेड है। उसके बाद दोस्तों जो रेड कलर होता है इस ये पेन का भी कलर है, क्योंकि हमारे ब्लड का भी कलर रेड है, तो ये इसलिए ये थोड़ा सा इसमें निगेटिव्स भी हैं। तो आप जब भी इसको यूज करिए तो आप उन चीजों को देख के यूज करिए। दोस्तों जो रेस्टोरेंट्स होते हैं वो रेड कलर बहुत यूज करते हैं, जैसे कि आप जोमैटो में भी रेड कलर देखेंगे तो उसके पीछे की साइकोलॉजी होती है कि आप जल्दी से जल्दी, एक तो खाना आपको खाने के फोटोज वो बहुत अच्छे डालते हैं, साथ में वो रेड कलर यूज करते हैं। इसके पीछे माइंड हमारा ये रीड करता है कि जितनी जल्दी हम एक्साइटेड होकर ऑर्डर करें, और कहीं भी ऑर्डर ना हो पे क्यों होता है, हम एक्साइटेड होकर तुरंत उस पर क्लिक करें ताकि हम वो उनका ऑर्डर जल्दी हो जाए। तो इस तरह से रेड कलर को आप अपने अकॉर्डिंगली कहीं यूज कर सकते हैं, और इसीलिए न्यूज़ वेबसाइट्स भी पूरा रेड रेड वो कर देते हैं और यूज करते हैं। वैसे आज के रेट में, आ, जो न्यूज़ चैनल्स हैं वो कंप्लीटली अब तो एक्साइट करके ही लोगों से वो व्यूज़ वगैरह लिया करते हैं। आज के रेट में तो न्यूज़ वैसा बचा नहीं, बट फिर भी ये कलर बहुत प्रोवोक करता है हमें। दोस्तों जो हमारा अगला कलर है वो है येलो कलर। येलो कलर जो होता है ये सन का कलर है, जब सनराइज होता है तब का कलर येलो होता है। तो येलो रिलेटेड होता है हमारे कलर के हमारे ऑप्टिमिज्म से, हमारी पॉजिटिविटी से, हमारी हैप्पीनेस से, और कोई भी चीज को ब्रॉडन कर देता है येलो कलर। जब सूरज निकलता है वो जो येलो कलर आती है तो वो अर्थ को बहुत अच्छे से विजिबल कर देता है, तो ब्रॉडन कर देता है। तो कंपनीज में जो बड़ी कंपनीज होंगी उनके आप जब वहां पे वो फ्री शिपिंग लिखे रहते हैं ऊपर, तो उसको वो येलो कलर से कर देते हैं ताकि आदमी एक सेंस ऑफ पॉजिटिविटी जगह, यार यार इनका तो फ्री शिपिंग है। और इस तरह से बाकी जैसे कि आप बहुत से ब्रांड के बैकग्राउंड में येलो कलर देखेंगे, येलो कलर चीजों को ब्रॉडन कर देता है, आपकी, आपकी विजिबिलिटी उनके साइड और ज्यादा अच्छी हो जाती है, बढ़ जाती है, आपको एक सेंस ऑफ पॉजिटिविटी उनके में आने लगती है। इसीलिए बहुत सारे ब्रांड येलो कलर का भी यूज करते हैं। दोस्तों जो येलो कलर है वो फेरारी भी अपने ब्रांड में यूज किया करती है। इसके पीछे ये होता है कि ये एक केयरलेस लाइफ स्टाइल को भी दिखाता है कि मतलब मुझे किसी की फिक्र नहीं है और मैं लाइफ को खुल के जीता हूं, जैसे, अ, ये सब चीजों को ये ब्रांड दिखाता है। तो इसीलिए फरारी इस कलर को यूज करता है। ये हैप्पीनेस का भी कलर है, जैसे मैंने पहले आपको बताया। अब इस ब्रांड का सेम कलर ही आइकिया भी यूज करती है अपने फर्नीचर्स के लिए। अब आप कहेंगे कि फर्नीचर में तो, अ, कौन सी हैप्पीनेस, तो फर्नीचर्स आदमी मोस्टली तब खरीदता है जब वो किसी अपने नए घर में शिफ्ट होता है। तो जब एक कोई एक नई शुरुआत होती है उन सब चीजों को भी एसोसिएट करता है येलो कलर, इसलिए आइकिया ने ये कलर रखा है। जब सनराइज होती है तो दिन की नई शुरुआत होती है और वो कलर होता है येलो कलर, तो इसलिए आइकिया भी ये कलर यूज करती है अपने ब्रांड में।
दोस्तों जो येलो कलर है उसका अगर हम पॉजिटिव साइड साइड देखेंगे तो ये ऑप्टिमिज्म को दिखाता है, ये वार्मथ को दिखाता है, ये हमारे अंदर के हैप्पीनेस को दिखाता है, ये क्रिएटिविटी को भी दिखाता है। आप अगर जाके ब्रांड के कोई भी ब्रांड का अगर काफ़ी काफ़ी बड़े बड़े जो बैनर्स लगे होते हैं उनका बैकग्राउंड आप मोस्टली येलो देखेंगे। येलो कलर एक सेंस ऑफ ट्रस्ट बनाता है और हमारे हमें उनसे एसोसिएट करता है उस ब्रांड से जल्दी। तो ये येलो के कुछ पॉजिटिव साइड्स हैं। और वहीं येलो के अगर कुछ हम निगेटिव्स देखेंगे तो एक ये इरेशनैलिटी को दिखाता है, ये फियर को दिखाता है, ये इसके अलावा ये केयरलेसनेस को भी कहीं कहीं दिखाता है। जैसे कि मैंने कहा कि फरारी में केयरलेस लाइफ स्टाइल वाली जो चीज़ है कि मतलब मुझे किसी चीज़ की फिक्र नहीं है, कुछ इन चीज़ों को भी इनके नेगेटिव साइड ये हैं। तो आप जब भी इस कलर को यूज़ करिए तो आप दोनों चीज़ें पॉजिटिव नेगेटिव सोच के आप इसको यूज़ करिएगा। दोस्तों जो हमारा अगला कलर है वो है ऑरेंज कलर। ऑरेंज कलर जो होता है ये एक सेंस ऑफ क्रिएटिविटी हमारे अंदर दिखाता है, ये एक सेंस ऑफ प्लेजर हमारे अंदर दिखाता है, ये सक्सेस का कलर है ये ऑरेंज कलर, ये बैलेंस का कलर है ऑरेंज कलर। तो आज के डेट में अगर आप किसी यूथ से एसोसिएट होना चाहते हैं, आप जो नई जनरेशन है उनसे एसोसिएट करना चाहते हैं तो आप ऑरेंज कलर यूज कर, कर सकते हैं। ऑरेंज कलर थोड़ा फ्रेंडली कलर है। तो आप अगर आपका आप किसी कम एज ग्रुप वाले को कांटेक्ट करना चाहते हैं अपने वेबसाइट या किसी चीज़ से कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप ऑरेंज कलर यूज कर सकते हैं। बहुत ब्रांड आज के डेट में यूज कर रहे हैं। ऑरेंज जो कलर होता है इसको फैंटा हुआ या फिर गल्फ हुआ या इस तरह के बहुत सारे फेडेक्स भी ऑरेंज कलर को यूज करता है। तो अगर आपको यूथ से एसोसिएट करना है, आपका कोई लाइफ स्टाइल ब्रांड है जिसमें आप टीनेजर्स को और जिनका एज कम है उनसे एसोसिएट करना चाहते हैं तो आप ऑरेंज कलर बहुत ईजिली यूज कर सकते हैं। ऑरेंज कलर जो होता है दोस्तों ये येलो और रेड का मिक्सचर होता है। ना ये रेड के तरह बहुत ज़्यादा हाइपर कलर है, ना येलो के तरह ये बहुत आ, मतलब वाइडन कलर है, ये उन दोनों के बीच में आता है। तो कभी-कभी अब आज के डेट में कोई ऐसा ब्रांड है जो कि लोगों से एसोसिएट करना चाहता है लेकिन वो रेड जैसे ट्रिगर नहीं करना चाहता इमोशन, तो वो आज के डेट में ऑर्डर नाउ का बटन लोग ऑरेंज भी रखते हैं ताकि आपकी उसमें नज़र भी चली जाए, मतलब आपके इमोशन बहुत हार्डली अफेक्ट नहीं करना चाहते हैं वो, तो वो ऑरेंज का भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। अब दोस्तों जो ऑरेंज कलर है ये पूरी तरह से हमारे अंदर का करेज शो करता है, हमारे अंदर का कॉन्फिडेंस शो करता है, हमारी फ्रेंडलीनेस शो करता है, हमारे अंदर की एनर्जी शो करता है। तो जब हम टीनेजर्स होते हैं या हम 25, 30, 35 तक की एज में होते हैं तो हमारे अंदर बहुत एनर्जी होती है। तो ये सारी सभी चीज़ों से ये रिलेट कर जाता है, इसलिए यूथ इससे जल्दी रिलेट करते हैं। उसके साथ ही अगर हम इसका कुछ निगेटिव चीज़ें देखें तो ये थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन को भी दिखाता है, ये इमेच्योरिटी को भी दिखाता है कि मतलब जो टीनेजर्स होते हैं वो थोड़े से इमेच्योर्ड भी होते हैं, तो ऑरेंज कलर इमेच्योरिटी को भी दिखाता है, ये स्लगिशनेस को भी थोड़ा दिखाता है। तो ये सब कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं। तो आप जब भी अगर यूथ को टारगेट करना चाहते हैं तो मैं हमेशा सजेस्ट करूंगा ऑरेंज कलर बहुत अच्छा मीडियम है।
अब दोस्तों जो हमारे पास जो अगला कलर है वो है ग्रीन कलर। ग्रीन कलर जो होता है ये नेचर का कलर है, तो ग्रीन कलर हमेशा नेचुरल चीजों के लिए आता है। ग्रीन कलर हमेशा मनी के लिए आता है। जब भी कोई प्लांट का जो कलर होता है, प्लांट हमेशा ग्रो करता है जमीन से ऊपर, तो ये ग्रोथ का भी कलर है। तो अगर आप कोई नेचुरल चीजों से रिलेटेड कोई काम कर रहे हैं तो आप ग्रीन कलर यूज कर सकते हैं। तो ग्रीन कलर जब आप यूज करेंगे अपने ब्रांड में तो लोगों को एक सेंस ऑफ ट्रस्ट अपने आप जुड़ेगा। ग्रीन कलर अगर आपका ग्रोसरी का ब्रांड है तो आप ग्रीन कलर यूज कर सकते हैं। फ्रूट वेजिटेबल है तो आप ग्रीन कलर यूज कर सकते हैं। आप किसी हेल्थी चीजों को बनाते हैं तो आप ग्रीन कलर यूज कर सकते हैं। आप नेचुरल चीजें बनाते हैं तो आप ग्रीन कलर यूज कर सकते हैं। तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड सारे चीजों में आप ग्रीन कलर यूज कर सकते हैं। आप फाइनेंस की बहुत सारी कंपनियों में आप ग्रीन कलर देखा करेंगे हमेशा। तो दोस्तों जो ग्रीन कलर की साइकोलॉजी है ये हमारे रेटिना पे बहुत इजीली फिट होता है, तो हमारे रेटिना को एडजस्ट नहीं करना पड़ता है। तो आप ऐसा बहुत बार आपने शायद सुना होगा कि जो भी परफॉर्मर्स होते हैं वो ग्रीन रूम में रेस्ट करते हैं अपने परफॉर्मेंस के पहले, तो वो हमें एक थोड़ा कंफर्ट देता है। और ग्रीन कलर हमेशा ग्रोथ का कलर है। तो आप अगर आपका ब्रांड किसी ग्रोथ को रिप्रेजेंट करता है, चाहे वो मनी की ग्रोथ हो चाहे हेल्थ की ग्रोथ हो, इन सब चीजों में आप ग्रीन कलर हमेशा यूज कर सकते हैं। ग्रीन कलर हमारे आंख को सबसे ज्यादा फिट सूट करता है, तो इसलिए एक बहुत कंफर्टेबल कलर माना जाता है। तो दोस्तों अगर हम इसे कुछ पॉजिटिव साइड क्विक देखेंगे तो ये हेल्थ को दिखाता है, ये ग्रोथ को दिखाता है, ये मनी को दिखाता है, ये हमारे पॉजिटिवनेस को दिखाता है, ये हमारे आ, मतलब एक फीलिंग को दिखाता है कि हम फ्यूचर में ठीक हो सकते हैं, कुछ इस टाइप की भी फीलिंग को ये जगाता है। और ग्रीन कलर नेचुरल कलर भी है, ये हमें नेचर से कनेक्ट भी करता है। तो अगर आपका कुछ ऐसा स्टार्टअप है तो आप इसे यूज कर सकते हैं। साथ में अगर इसके कुछ नेगेटिव्स की हम बात करें तो ये एक सेंस ऑफ जेलेसी भी क्रिएट करता है ग्रीन कलर। तो दोस्तों जो हमारा अगला कलर है वो है ब्लू कलर। ब्लू कलर दिखाता है स्काई के कलर को, ब्लू कलर दिखाता है जो आ, सी का कलर है वो है। और एक चीज मैं आपको बता दूं कि दुनिया में जो सबसे ज्यादा लोगों को पसंद आता है कलर, वो ब्लू कलर ही आता है पसंद, अगर आप पूरे दुनिया में आप सर्वे करेंगे तो। तो ब्लू कलर आपका एक सेंस ऑफ ट्रस्ट, एक सेंस ऑफ रिलायबिलिटी दिखाता है कि आप हमारे ऊपर ट्रस्ट कर सकते हो। ब्लू कलर आप बहुत से सिक्योरिटी वाले ब्रांड में भी देखेंगे, जो ब्रांड अपने आप को दिखाते हैं हम सिक्योर्ड हैं, आप हमारे साथ लॉन्ग टर्म में चल सकते हो। तो कुछ इस तरह की चीजें ब्लू कलर आपके लिए शो करती हैं। दोस्तों जो ब्लू कलर है ये आपने फेसबुक में देखा होगा, फेसबुक ब्लू कलर बहुत यूज करता है, क्योंकि फेसबुक में हम अपना जो ट्रस्टेड चैट होते हैं वो सब हम करते हैं, तो वो उसका ये बताने की कोशिश होती है कि आप हमारे यहाँ चैट कर सकते हैं, इस पर हम आपको सिक्योर्ड रखेंगे। और आप इसको स्काइप में भी देखेंगे ब्लू कलर, आप ट्विटर में भी ब्लू कलर देखेंगे। तो इन सब ये सारे ब्रांड इसीलिए यूज करते हैं कि एक sense of trust, reliability, security ये सब दिखाने की एक इसके थ्रू कोशिश होती है। अच्छा, जो ब्लू कलर होता है ये कोल्डनेस को भी दिखाता है, मतलब जो ठंडी चीजें होती हैं उनको भी ब्लू कलर दिखाने की कोशिश करता है। तो अगर हम शॉर्ट में बात करें तो ब्लू कलर रिलायबिलिटी दिखाता है, ट्रस्ट दिखाता है, सिक्योरिटी दिखाता है, ये सारी चीजें। तो वहीं अगर ब्लू कलर के दोस्तों कुछ निगेटिव्स की बात करें तो ब्लू कलर बिल्कुल अनफ्रेंडली कलर है, ये आपसे दोस्ती नहीं करेगा, बल्कि ये आपका ख्याल रखेगा, ये आपकी सिक्योरिटी वाला चीज है। और अगर वहीं हम ब्लू कलर की बात करें तो ये कलर थोड़ा सा अनकेयरिंग कलर है, ये कलर आपका केयरिंग नहीं, केयरिंग वाला ब्रांड से आप रिलेट नहीं कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ऑरेंज के बारे में आपको बताया, तो बिल्कुल उन सबसे डिफरेंट कलर है। आप इंडिया में बहुत से ब्रांड्स को देखेंगे कि वो ब्लू कलर यूज करते हैं, तो उनको ये पता नहीं है, बट उन्होंने ब्लू ऐसे ही सबको देख के चूज कर लिया। तो ब्लू कलर सबसे ज्यादा अगर आप कहीं ट्रस्ट जगाना चाहते हो तो आप ब्लू कलर बेशक यूज कर सकते हो। दोस्तों जो हमारा अगला कलर है वो है पर्पल कलर। पर्पल कलर थोड़ा सा दोस्तों हमारा लग्जरी दिखाने की कोशिश करता है, ये विजडम दिखाने की कोशिश करता है। जो पहले के जो किंग वगैरह हुआ करते थे वो लोग पर्पल कलर बहुत यूज करते थे, ब्रिटिशर्स इसे बहुत यूज करते थे, और ये रिचनेस को दिखाता है। ये इसका जो वेवलेंथ होता है पर्पल का वो सबसे मिनिमम होता है, इसलिए क्योंकि ये सबके लिए नहीं है, ये रिच लोगों के लिए है। तो अगर आपका ब्रांड किसी रिच सेक्शन को डेडिकेट करता है, मान लो आप किसी आप पचास हजार के आप पर्स सेल कर रहे हो, तो वो सबके लिए तो नहीं है ना, तो आप वहां पे पर्पल कलर यूज कर सकते हो कि कुछ हाई क्लास लोग ही इसे यूज करें। तो ये इसकी परफेक्टली ब्रांड की साइकोलॉजी है दोस्तों। दोस्तों जो पर्पल कलर है ये एक सेंस ऑफ लग्जरी बताता है, वेल्थ बताता है, ये रिचनेस बताता है, ये मेडिटेशन का भी कलर है, ये स्पिरिचुअलिटी का भी कलर है। तो आपको कुछ इस टाइप का भी ब्रांड है तो आप इन सब में ये चीजें यूज कर सकते हैं। अच्छा, अब अगर इसके हम कुछ निगेटिव्स की बात करें तो पर्पल कलर थोड़ा सा आ, सबके लिए अन, थोड़ा सा अनफ्रेंडली हो जाता है। मतलब रिच सेक्शंस वाले लोग थोड़ा अपना अलग रहते हैं ना, तो कुछ वैसा हो जाता है। मतलब एक नॉर्मल पर्सन आपके ब्रांड से थोड़ा कम रिलेट कर पाएगा अगर आप पर्पल कलर यूज करते हो। ये जो पर्पल कलर है आप कैडबरी में देखेंगे, आप हॉलमार्क में पर्पल कलर देखेंगे, तो ऐसे कुछ बड़े ब्रांड्स होते हैं वो पर्पल कलर यूज करते हैं कि, कि ये सिर्फ रिच लोगों का ब्रांड है। तो यहाँ पे कुछ इसके निगेटिव भी है कि एक नॉर्मल आदमी आपके ब्रांड से नहीं रिलेट कर पाएगा। दोस्तों जो हमारा अगला कलर है वो व्हाइट कलर है। व्हाइट कलर हमारी प्यूरिटी को दिखाता है, ये क्लीनलीनेस को दिखाता है। व्हाइट कलर बहुत वाइडली यूज होता है पूरे दुनिया में, और अगर आपका ब्रांड किसी साफ सफाई की चीजों से रिलेटेड है तो आप व्हाइट यूज कर सकते हैं। मिल्क का कलर भी व्हाइट होता है, तो इस तरह के भी जितने आपके डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं ये लोग भी व्हाइट कलर बहुत यूज करते हैं। आप एडिडास के ब्रांड में दिखाएंगे व्हाइट कलर। अच्छा, एक लग्जरी का भी ये कलर है, ये एक पीस का कलर है, शांति का भी ये कलर इसे बोला जाता है। तो व्हाइट कलर आपने एप्पल में भी दिखा होगा। तो व्हाइट कलर बताता है कि हम बिल्कुल क्लियर हैं अपने वर्ड्स पे, हम प्योर हैं बिल्कुल। तो कुछ इस तरह की चीजें। अब आप, आप क्रिश्चियन में मैरिजेस वगैरह में भी आप हॉल में देखते होंगे कि जो ग्रूम होती है, जो ब्राइड होती है, वो व्हाइट कलर के गाउन्स वगैरह पहनती है। तो इन सब का मतलब यही होता है कि प्योरिटी को बताता है ये, और एक ट्रस्ट को भी ये जगाता है। वहीं अगर हम इसे कुछ नेगेटिव की बात करें तो ये व्हाइट कलर कोल्डनेस को भी बताता है। कोल्ड कोई चीज़ होती है, बर्फ का कलर भी मतलब वैसे, वैसे तो कलरलेस होता है बट व्हाइट वो दिखता है। और वहीं अगर हम अनफ्रेंडलीनेस को भी दिखाते हैं, कोई खाली स्पेस है उसको भी व्हाइट कलर दिखाता है, तो कुछ इसके नेगेटिव फैक्टर्स ये भी होते हैं। दोस्तों आपने बहुत से ब्रांड में देखा होगा white colour as a background use किया जाता है, तो उसका रीजन ये होता है, वो ये बताना चाहते हैं कि उसके आगे उनका लोगो या कोई इंफॉर्मेशन लिखी रहती है, तो वो बिल्कुल क्लैरिटी को दिखाने की कोशिश करते हैं। तो जहां भी आप व्हाइट बैकग्राउंड के साथ कुछ लिखा हुआ देखेंगे तो उनका बताने का मतलब है कि हम बिल्कुल क्लियर हैं अपने वर्ड्स पे। दोस्तों जो हमारा अगला कलर है वो है ब्लैक कलर। ब्लैक कलर दोस्तों पावर को दिखाता है, ये सबसे ज्यादा कलर्स को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो अगर आप ब्लैक कलर यूज करते हैं तो आप ये दिखाते हैं कि आप बाकी सब ब्रांड से अलग हो, सबसे बड़े ब्रांड हो आप, क्योंकि ब्लैक कलर के अंदर सारे कलर एब्जॉर्ब हो जाते हैं। तो आप किसी भी ब्रांड से ऊपर हो, कोई भी ब्रांड आपके अंदर ही आता है, आप उन सबसे ऊपर हो। तो sense of power, sense of luxury भी दिखाता है। एप्पल भी अपने ब्रांड में ब्लैक कलर यूज करता है, तो लग्जूरियस ब्रांड भी आज के रेट में ब्लैक कलर यूज किया करते हैं। वहीं दोस्तों अगर हम इसे कुछ निगेटिव्स की बात करें तो ब्लैक कलर जो होता है ये एक एविल का भी कलर है, भूत प्रेत का भी कलर जो यूज करते हैं वो ब्लैक कलर यूज करते हैं। वहीं ये थोड़ा सा अनफ्रेंडली कलर भी कहीं कहीं हो जाता है। और अगर आपका दोस्तों कोई ऐसा ब्रांड है, अगर आपका कोई कपड़े वगैरह का ब्रांड है और आप थोड़ा लग्जूरियस अपने आप को दिखना चाहते हैं, ब्लैक कलर बहुत लग्जूरियस कलर है दोस्तों, तो आप थोड़ा लग्जरियस दिखना चाहते हैं तो आप ब्लैक कलर बेशक उसमें यूज कर सकते हैं, ब्लैक और उसमें व्हाइट कलर यूज कर सकते हैं। तो ये सब जो होती हैं कलर आपके ब्रांड की लग्जरी को दिखाने की कोशिश करते हैं, और ब्लैक कलर थोड़ा सा क्लैरिटी को भी दिखाता है। तो अगर आप देखेंगे कि ब्लैक और व्हाइट बिल्कुल अपोजिट है, बहुत से ब्रांड इन दोनों का भी कॉम्बिनेशन यूज किया करते हैं अपने ब्रांड को रिप्रेजेंट करने के लिए। तो दोस्तों जो हमारा अगला कलर है वो है ग्रे कलर। ग्रे कलर का मोस्टली यूज किया जाता है, ये व्हाइट और ब्लैक के बीच का कलर है। तो ग्रे कलर दिखाता है कि ये न्यूट्रल कलर है। अगर आप अपने ब्रांड के थ्रू किसी का कोई इमोशन ट्रिगर नहीं करना चाहते हैं, आप क्लैरिटी चाहते हैं, आप आ, मतलब जो भी आपको ब्रांड देखे वो क्लियर हो जाए, तो आप ग्रे कलर का यूज कर सकते हैं। एप्पल अपने लोगों में ग्रे कलर बहुत यूज करता है। चीजें, बहुत से ब्रांड अपनी चीजें लिखने के लिए भी ग्रे बैकग्राउंड का यूज करते हैं ताकि क्लियर रहो, आप न्यूट्रल रहो। और सैमसंग में भी आप ये चीजें देखेंगे तो इस तरह के कई सारे ब्रांड ग्रे कलर यूज करते हैं। वहीं नेगेटिव की अगर बात करें तो ग्रे कलर बिल्कुल डल सा कलर है, अनफ्रेंडली कलर है, तो ये सब चीजें ग्रे कलर से भी एसोसिएट होती हैं। दोस्तों जो हमारा अगला कलर है वो है पिंक कलर। अगर आपका कोई फीमेल ब्रांड है तो मैं मोस्टली रिकमेंड करूंगा आप पिंक कलर यूज करना। पिंक कलर फीमेल्स को बहुत पसंद होता है। तो दोस्तों जो पिंक कलर होता है, इस आप बारबी जो डॉल आती है उसका कलर पिंक है, या फीमेल से एसोसिएटेड जितने डेडिकेटेड होते हैं जो फीमेल्स को, वो ब्रांड पिंक कलर ही यूज करते हैं। फीमेल्स के जो इनर वेयर्स के कलर होते हैं जो ब्रांड बनाया करते हैं वो पिंक का बहुत यूज करते हैं। और अगर कोई ऐसा गिफ्ट है जो फीमेल से रिलेटेड है तो उसका जो रैपिंग वगैरह होता है वो पिंक किया जाता है। और ये मैन, ये मैस्कुलिन और फेमिनिन के बीच का भी कलर है। तो कुछ अगर आप फीमेल से रिलेटेड कोई अपना ब्रांड एसोसिएट करना चाहते हैं तो आप पिंक कलर मोस्टली यूज कर सकते हैं। और दोस्तों जो हमारा अगला आखिरी कलर है वो है ब्राउन कलर। ब्राउन कलर जो है ये नेचर का कलर है, ये मिट्टी का कलर है। तो अगर कोई ब्रांड अपने आप को दिखाना चाहता है कि हम डाउन टू अर्थ हैं, हम जमीन से जुड़े हुए हैं, तो वो ब्राउन कलर यूज कर सकता है। फूडिंग ब्रांड भी बहुत सारे ब्राउन कलर यूज करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको कोई भी ऑर्गेनिक चीज़ सेल करनी है तो उसके लिए आप ये ब्राउन कलर का यूज़ करते, कर सकते हैं, क्योंकि ब्राउन कलर वैसे भी मिट्टी सॉइल का कलर होता है, तो लोग उस चीज़ से एसोसिएट करेंगे कि ये नेचुरल ही होगा। जैसे कि ब्रेड्स वगैरह में हम देखते हैं उनके जो रैपर्स होते हैं वो ब्राउन कलर के होते हैं। हम हनी वगैरह में भी देख सकते हैं कि वो ब्राउन और ग्रीन यूज़ करते हैं। तो अगर आप कुछ नेचुरल चीज़ें और कुछ खाने वाली चीज़ें हैं, फिटनेस से रिलेटेड ऐसा कुछ बेचना चाहते हैं, तो आप उसमें ग्रीन और ब्राउन का कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यही था सारे कलर्स के बारे में। बट अभी ये मेरे हिसाब से कंप्लीट वीडियो नहीं है, क्योंकि अगर मैं इसको कंप्लीट बनाने जाता तो मैं दो से ढाई घंटे की वीडियो बनाता, बट मुझे लगा कि आप सब कुछ मैं शॉर्ट में करके आपको बता सकूं तो आपको थोड़ा सा अंदाजा तो ब्रांडिंग का लगेगा। मैं एक चीज प्रॉमिस करता हूं, अगर इस वीडियो पे दस हज़ार लाइक्स आते हैं तो मैं दो घंटे का, एटलीस्ट दो से ढाई घंटे का मैं इंडिया के भी बहुत सारे ब्रांड की लोगो वगैरह पे डिस्कस करके मैं बात करूंगा। तो अगर दस हज़ार लाइक्स आते हैं तो मैं उस पर एक दो ढाई घंटे का मैं पूरी Brand Psychology कलर की हम मैं पूरी डिस्कस करूंगा। तो यही था दोस्तों आज का वीडियो। आप कमेंट ऑप्शन में लिख के बताओ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों आप अपने दोस्तों में और जो भी बिजनेस वगैरह में है आप उनको भी ये वीडियो शेयर करिए, ताकि वो भी color Psychology समझ सकें, ताकि इंडिया के ब्रांड और तेजी से ग्रो कर सकेंगे उससे।